इसका नाम है Unboxing Story तो इस वीडियो में आपसे शेर करने वाली हूँ मिशो प्रॉडॉक्ट हॉल यहां पर जो है मैंने रिदेमिट ब्लाउज पर्चेस किये हैं तो उसी का रिवी शेर करने वाली हूँ आप से प्रता ही होगा कि ब्लाउज की जो स्टिचिंग प्राइज होती ह तो 500 के उपर तो प्राइज होती है अगर आप ब्लाउज स्टिच कराने जाओगे और यहां पर मिशो पे जो है 500 के अंदर आपको रेडिमिट ब्लाउज मिल रहे है तो कितनी अच्छी बात है ना चलिए स्टार्ट करते वीडियो को बिनादेर कीगे लिए स्टार्ट एट तो आप देख सकते हैं यहां पे सब फैकेज है मेरे उपन करके रखे है तो आपको में एके करके दिखाती हूँ तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इससे आप यहां पर देख सकते हो यह है गोल्डन कलर का ब्लाउज इसके पहले उपन करते हैं तो यह कुछ इस तरह का है आप यहां पे देख सकते हो and यह सब रेडिमेड ब्लाउजेज है and free size में है आप यहां पे इसका work देख सकते हो यहां पे कुछ work किया गया है यहां पे golden color के मोती लगे हुए and इसका pattern आप देख सकते हो अभी जो trendy pattern है यहाँ पे जो है यह back side है यहाँ पे आपको zip दिख सकती है यहाँ पे zip है and सामने से जो है यह कुछ इस तरह का है princess cut blouse है यह कुछ trendy अभी बहुत market में न्यू चल रहा है तो इसलिए मैंने इसे purchase किया है बहुत ही प्यारा pattern है तो जब मैंने सुचा कि अगर मैं ब्लाउस stitch कराने जाओंगी तो 350 रूपीज तो आराम से ले लेंगे 500 भी ले लेते हैं प्राइज जो है ब्लाउस की से लाई की तो मैंने सुचा कि क्यों ना रेडे मेडी ब्लाउस लिय तो आप इसे purchase कर सकते हो बहुत ही प्यारा ब्लाउस यह कुछ राजस्थानी पैटन में है मतलब इसकी जो क्या बोलते है इसको हाई जो है थोड़ी जादा है हम जो रेगुलर ब्लाउस करते हैं उससे ज्यादा है यहां पर देख सकते हो आप कितने अच्छी डिजाइन यह है इसका यह कूछ जेह है एक तारेय के सारी कि किया है उसके साथ इसको सथ मेने पर्चस किया है गोल्डन कुस्का जो उसके साथ जो ब्लाउस आया है वो भी बहुत आप बसना है क्योंकि रेडिकलर अल्मोस्ट सभी सारियों के साथ मैच हो जाता है तो आप यहां पर देख सकते हो यहां पर दोरी भी दी गई है तो ब्लाउस का जो फैब्रिक है अच्छो कॉलिटी का है इतना बुरा नहीं है एंड यहां पर जो है अगर आप कंफर्डेबल यह क्योंकि हाप स्लीउस में है आप यहां पर देख सकते हो तो यहां पर जो है स्लीउस भी दी गई है हाप स्लीउस है तो आप इसे जॉइन करके भी पहन सकते हो तो यह भी एक प्यारा ब्लाउस है यह बहुत सारी सारीयों के साथ चला जाता है एंच पर फेस्टिव लूक आजाता है इस इंपल भी अगर आप सारी प्राइज है आप यहां पर देख सकते हो कितनी प्यारी यहां पर डिजाइन दी गई है तो आप इसे डेफिलिटी वर्चस कर सकते हो बागी की ब्लाउज है वो सब भी ब्लाक कलर के और की है तो मैं आपको एक एकर के दिखाती हूं आप यहां पर देख सकते हो यह कुछ इस तरह का है यह एक हाइन वाला ब्लाउज है मतलब पर पार्टिवेर ब्लाउज है तो इसको अगर आप ग्रे कलर की निशों पर ग्रे कलर की एक सारी मिलती है मैं बहुत दिनों से लेना चाहती थी लेकिन अभी तक नहीं ले पाई त सअरे के साथ यह वाला ब्लाउज बहुत ही प्यारा लगता है यह उब ङयों आप आप दिख सकते हैं ब्लाउज है लर्च श्रेंट बलाउज है लंगये मतलब फीं साइज में है तो आराम शी फीकों सरीकों भीर नेंट है तो इसको तो फिलाल तो मुझे छोटे साइस का है तहने के बाद में आपको लुक शेयर कर दोंगे कि मुझ पर कैसा लगता है तो अब उसके बाद जो है दूसरा वाला ब्लाक कलर का ब्लॉज में आपको दिखाती हूँ जो को मुझे पूरे ब्लॉज में मतलब जितने वही ने ब्लॉज पर्चस किये उस्के सबसे ज़्यादा कछ गोर्जी में सब्वार के ऊपर छल जाता है किसे हो कितनी पियारा थे अप देख सकते हो ईहां तिस बहुत कितनी प्यारई की ए आप कितनी प्यारी है यहां पर भी ऐहां पर जो नेख है वो भी बहुत प्यारा है कि इटीप नहीं है मुझे जादा पसंद नहीं है कि इतना बिर नहीं है जा पर जिए टाइसल्स है nuclear के अन्ड यह WR已 princess cut movie है यह उसको आप देख सकते हो पीछे से हूण है और पर चर्ावtv कुलाओज तो यह वाला व्लॉज मुझे मेरे सबसे मितलब सबसे ज्यादा यह वाला व्लॉज मुझे बहुत भी पसंद आया एंड़ी 83 इसकी प्राइज है यह भी पार्टी व्लॉज है इसे भी सारे के सातावी से पहन सकते हो यह जो मैंने पहले आपको कॉलर कल बाउस दिखाया यह 265 रुपीज का है मिशो में जो है वो फ्लिपकाट अमजोन की तरह कोई लिंक नहीं होती यहाँ पे कोड सर्च करके प्रॉड़क दिख जाता है तो यह जो मैंने अभी प्रॉड़क पचेस किये उन सभी का जो कोड है मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगी आपके लिवाइब की पोचेंग